हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज मैं लेके आया हूं आपके लिए एक अनदर वीडियो। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं Promolta के बारे में। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि Promolta के थ्रू जो है हम अपने चैनल का या अपने वीडियो का प्रमोशन कर सकते हैं, लेकिन आज जो है मैं इसका रिव्यू आपको बताने वाला हूं कि क्या इसका रिव्यू है। आप जो है अपने चैनल का प्रमोशन करना चाहते हैं Promolta के थ्रू, प्लीज़ इस वीडियो को आप शुरुआत से लेकर लास्ट तक देख लें, फिर आपकी मर्जी आप उस पर पैसा लगाना चाहते हैं कि नहीं चाहते। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको एक और चीज़ बता दूँ कि ये जो मैंने चैनल बनाया है, यहाँ पर मैं लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन जो भी आती है वो तो डालता ही डालता हूँ, साथ ही साथ Youtube टिप्स भी बताता हूँ। यहाँ पर जो है मैं आपको कोई बड़ी बड़ी बातें नहीं करूँगा कि दस हज़ार पे व्यूज़ पे कितने पैसे आ रहे हैं, पाँच हज़ार व्यूज़ पे या इतने सब्सक्राइबर कैसे बढ़ाएं, तो वो सब बातें रहने देते हैं। लेकिन यहाँ पर मैं आपको सारी जानकारी दूंगा कि अगर मोनेटाइजेशन के बाद 500, 600, 800 व्यूज़ भी आ रहे हैं या 200, 300 व्यूज़ आ रहे हैं तो उस पर कितना जो पैसा Youtube देती है वो सारी जानकारी मैं आपको यहाँ पर दूंगा। दोस्तों पहले यहाँ पर Promolta के बारे में बात कर लेते हैं। मैं अपने फ़ोन पे आपको लाइव लेके चलता हूँ और वहाँ पर दिखाता हूँ कि एक्चुअल में होता क्या है Promolta पे और कितने व्यूज़ और कितने Like और कमेंट या सब्सक्राइबर कितने आते हैं, वो सारी जानकारी मैं आपको दूंगा। तो चलिए दोस्तों चलते हैं।
तो दोस्तों आप अपने स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, यहाँ पर मैंने Promolta का डैशबोर्ड ओपन किया हुआ है और आप देख पा रहे होंगे कि ये जो कैंपेन है मैंने सेवन डेज़ के लिए चलाया है। बजट जो है यहाँ पर पंद्रह डॉलर, मतलब करीबन करीबन एक हज़ार तक इंडियन रुपीज़ में। लाइव स्टेटस दिखा रहा है और सेवन डेज़ के लिए जैसे मैंने बताया तो सिक्स डेज़ जो है वो ऑलरेडी हो चुका है। कल ये कैंपेन जो है ख़त्म हो जाएगा। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ से मेरे को व्यूज़ सिर्फ 56 व्यूज़ मिले, मतलब 452 तो मेरे पास ऑलरेडी थे, बाकी आप इसे 508 से माइनस कर दीजिए तो बाकी जो व्यूज़ हैं वो ये मेरे को यहाँ से मिले, मतलब 56 व्यूज़ सिर्फ यहाँ से मिले। 7 कमेंट तो 7 थे ही, 44 लाइक्स पहले से थे और 0 सब्सक्राइबर, सब्सक्राइबर यहाँ से एक भी नहीं आया। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मैंने एक हज़ार रुपये पे करा तो यहाँ से सिर्फ 56 व्यूज़ मिले मेरे को। और यहाँ पर कोई कस्टमर केयर भी नहीं है, यहाँ पर सिर्फ आपको log out, setting, campaign, promote channel, promote video, सिर्फ यही ऑप्शन आते हैं। अगर आप मैंने मान के चले कि मेरे को वीडियो प्रमोट करना है तो अभी मैं यहाँ पर अपने चैनल का नाम लिख लेता हूँ, सर्च कर लेता हूँ, आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पर कितना कॉस्ट जो है यहाँ पर लगता है अगर आप किसी वीडियो को प्रमोट करते हैं। अब ये वीडियो को मैं ले लेता हूँ। अब यहाँ पर मेरे को कैटेगरी सेलेक्ट कर लेता हूँ, मान के चलो मैंने ऑटो कैटेगरी सेलेक्ट कर लिया, सब्सक्राइबर के लिए सिर्फ मेरे को चाहिए सब्सक्राइबर, और यहाँ पर मैं नेक्स्ट कर देता हूँ। नेक्स्ट करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर अगर मैं सेवन डेज़ के लिए कैंपेन चलाता हूँ, अगर मैं यहाँ पर सौ डॉलर लगाता हूँ, मतलब कि करीबन करीबन छः हज़ार रुपये, तब जाके पाँच हज़ार व्यूज़ जो है मेरे को यहाँ से मिलेंगे। अब मैं इसको कम कर देता हूँ, जितना पैसे मैंने लगाया था पंद्रह डॉलर, तो आप देख सकते हैं कि पंद्रह डॉलर के हिसाब से ये मेरे को अभी बता रहा है कि सेवन फिफ्टी व्यूज़ आपको मिलेंगे, लेकिन मिला सिर्फ फिफ्टी सिक्स और पंद्रह डॉलर मतलब हुआ दोस्तों एक हज़ार रुपये इंडियन रुपीज़। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कितना ज़्यादा ये कॉस्टली है। तो दोस्तों मैं आपको यही बोलूँगा कि अगर आप पैसे लगाने का सोच रहे हैं तो गूगल एड्स में लगाइए। गूगल एड्स जो है आज के डेट में सबसे बेस्ट प्लेटफॉर्म है। यहाँ पर पैसे लगाने का कोई फ़ायदा नहीं है। मैं ये नहीं कह रहा कि कंपनी ख़राब है, लेकिन मैं अपना रिव्यू आपको बता रहा हूँ कि अगर आप इसमें पैसा लगाने का सोच रहे हैं तो थोड़ा सोच समझ के लगाएं। तो यहाँ पर आपने देख लिया कि यहाँ पर कोई कस्टमर सर्विस वगैरह कुछ भी ऐसा कुछ भी नहीं है। यहाँ पर सिर्फ जो है आप अपना वीडियो को प्रमोट करें, चैनल को प्रमोट करें, लेकिन कस्टमर सर्विस के नाम पे बिल्कुल जीरो है।
जैसा कि आपने देखा दोस्तों कि Promolta में मैंने एक हज़ार रुपये लगाए 500 व्यूज़ के हिसाब से, लेकिन मिला सिर्फ 50 व्यूज़, ना ही कोई लाइक, ना ही कोई सब्सक्राइबर और ना ही कोई कमेंट। तो दोस्तों मैं यहाँ पर आपको यही बताना चाहता हूँ कि ये कंपनी में अगर आप पैसे लगा रहे हैं तो थोड़ा सोच समझ के लगाएं। ऐसा नहीं है कि कंपनी ख़राब है, लेकिन मैं ये वीडियो इसलिए बना रहा हूँ ताकि आपको ये पता रहे कि अगर मैं इस पर पैसे लगाऊंगा तो मेरा क्या आउटपुट आ सकता है। दोस्तों मैं यहाँ पर आपको एक और चीज़ बोलना चाहता हूँ कि अगर आप ये सोच रहे हैं पैसे लगाने का तो आज के डेट में गूगल एड्स से अच्छा कोई प्लेटफॉर्म नहीं है। यहाँ पर जो है इनकी कस्टमर सर्विस तो अच्छी है ही, प्लस अगर आप एक हज़ार रुपये यहाँ पर लगाते हैं तो कम से कम एक हज़ार से ऊपर तो व्यूज़ मिल ही जाते हैं। और एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ दोस्तों कि अगर आप गूगल एड्स में पैसे लगाते हैं, अगर आपका चैनल मोनेटाइज नहीं हुआ है तो उस केस में जो वहाँ से व्यूज़ आपको मिलेंगे तो वो आपके पब्लिक वॉच आवर जो मोनेटाइजेशन के लिए चाहिए होता है वो काउंट नहीं किया जाता। लेकिन गूगल एड से आपको जो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइबर वहाँ से मिलेंगे वो सिर्फ जेन्युइन होते हैं और बाकी जो व्यूज़ आते हैं वो पेड व्यूज़ होते हैं, तो इसलिए वो पब्लिक वॉच आवर में काउंट नहीं किया जा सकता। और बाकी दोस्तों मैंने आपको एक और चीज़ बताया कि 200 व्यूज़ पे, 300 व्यूज़ पे कितने पैसे मिलते हैं, तो वो मैं आगे आने वाले जो वीडियोज़ होंगे मैं उसमें आपको बताऊंगा। तो दोस्तों उसके लिए थोड़ा वेट कीजिए, क्योंकि एक वीडियो में ही मैं सारा चीज़ बता दूंगा तो थोड़ा मिक्सअप हो जाएगा। तो दोस्तों अगले वीडियो में जो आप बनाऊँगा वो उस पर बनाऊँगा कि किस तरीके से जो है वो 200 या 300 या 400 500 मतलब Youtube से किस तरीके से अर्निंग होती है वो एक्चुअल मैं बताऊँगा। यहाँ मैं हवाबाजी नहीं करूँगा कि कुछ भी इतने पैसे आ रहे हैं उतने पैसे आ रहे हैं। यहाँ पर मैं आपको फैक्ट बताऊँगा ताकि अगर आप लोग भी ये सोच रहे हैं कि वीडियो बनाऊँ तो आपको भी पता हो कि हम व्यूज़ आएंगे तो हाँ इतने पैसे आ सकते हैं, इतनी अर्निंग हो सकती है। तो दोस्तों वेट कीजिए। अगर मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक और SUBSCRIBE ज़रूर करना। Thank you.